हरिद्वार के ऋषिकुल आयुर्वेदिक विभाग की ओर से इन दिनों कोरोना फ़्रंटलाइन वॉरियर्स को आयुष रक्षा किट वितरित की जा रही है। विभाग की ओर से अब तक कई हजार रक्षा किट बांटी गई हैं। जिला आयुर्वेदिक हॉस्पिटल के डॉक्टर ओपी सिंह ने बताया कि हमारे हॉस्पिटल में शुरू से ही लगातार टोटल स्टाफ कोरोना संक्रमित लोगों को देख रहा है और लोगों को भी आयुष रक्षा किट का वितरण किया गया है। इसमें सभी आयुर्वेदिक औषधियों का मिश्रण है, जिससे इम्यूनिटी बढ़ती है और रोग प्रतियोगिता क्षमता बढ़ती है। इसी कारण हम डेंगू पर भी काबू पाने में कामयाब हुए हैं। डॉक्टर नरेश चौधरी ने बताया कि आयुष रक्षा किट शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में मदद करता है।
आयुर्वेद जो हमारी पद्धति है, इतनी प्राचीन पद्धति है, इसी से संबंधित जो भी इम्यूनिटी बढ़ाना, प्रतिरोधक क्षमता जो हम शरीर में बढ़नी चाहिए, वो हमारा सारा स्टाफ या डॉक्टर हो या पैरामेडिकल स्टाफ हो या हमारे जो पीजी के स्टूडेंट्स, फिलहाल यूजी के स्टूडेंट्स की तो लॉकडाउन से छुट्टी चल रही है, वो सब अपने आयुष किट जो हमारे स्टेट गवर्नमेंट ने बनाई है उसका तो यूज कर ही रहे हैं। आप हमारे कैंपस में जाके देखेंगे, जगह जगह हमारे ग्लोय मिलेगा, इस तरह का अश्वगंधा, ये सब चीज़ें हम पहले से ही यूज कर रहे हैं और हमारी प्रतिरोधक क्षमता इतनी है कि हम फ्रंट लाइन में काम कर रहे हैं। पहले दिन से ही हमारा आइसोलेशन सेंटर बना था, जब स्टार्टिंग हुआ था जमात वाले लोग सब यहाँ 150 के करीब यहीं भर्ती रहते थे, और जब सीसी सेंटर बना हुआ है यहाँ भी एक तरह से कोरोना से ग्रसित पेशेंट भी यहाँ एडमिट रहे हैं और हमारा स्टाफ ड्यूटी भी कर रहा है और बड़ा फ्रंट लाइन पे कर रहा है। और मैं खुद, मुझे कई नोडल अफसर का चार्जेज है, मैं प्रवासियों में भी मैं रेलवे स्टेशन पे फ्रंट पे सबसे रात दिन ड्यूटी कर रहा हूँ। लेकिन
एक कमेटी बना करके पूरा आयुष रक्षा किट हमने तैयार करवाया। ये ऋषिकुल स्टेट फार्मेसी में बन के हमको प्राप्त हुआ है। हमने सभी लोगों को इसमें 7 चीज़ें हैं काढ़े में, जिसमें वासा, गिलोय, तुलसी, मधुयष्टि, पिपली, मरीच, सौंठ। इसके बाद ये क्वाथ है कि प्रत्येक रोगी को सुबह शाम पीना है। इसको क्वाथ के विधि से पका करके कि एक गिलास पानी में करीब 1 चम्मच पाउडर डाल करके उसको पकाएं, 1/4 शेष रह जाए तो उसको छान के पिए। दूसरा हमने गिलोय घन बटी या उसका नाम है संसमनी बटी, 1 गोली सुबह शाम। तीसरा अश्वगंधा घन बटी है, 1 गोली सुबह शाम। ये 15 दिन का आयुष रक्षा किट तैयार किया गया है। इसके सेवन करने से प्रत्येक प्रकार के रोगों को लिए दूर करने की क्षमता है। ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, बॉडी की इम्यूनिटी को बढ़ाएगा। इसको हमें लगातार यूज करते रहेंगे तो हमें जो है हो सकता है कोरोना वायरस का इन्फेक्शन ना हो या डेंगू, इस तरह की जो वायरस इन्फेक्शन होते हैं उन सब चीज़ों से बचाया जाता है। गिलोय का नाम ही दिया गया है अमृता, तो ये अमृत के समान फलदायी है। तो इसलिए इसका उपयोग सभी रोगों में और सभी दोषों को जो हमारे यहाँ वात पित्त कफ बताए गए हैं वो सभी को दूर करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसमें बहुत अहम है। उसके साथ हमने जो क्वाथ में डाला है वासा, वो भी रिस्पिरेटरी सिस्टम पे काम करता है। तुलसी, वो भी रिस्पिरेटरी सिस्टम पे, श्वास में, कास में, प्रतिश्याय में। तो त्रिकटु जो है हमारे आम का पाचन करता है। साथ में दीपन पाचन जो हमारी अग्नि प्रदीप्त होगी तो सभी प्रकार के रोगों को दूर करेगा। या कहने का मतलब कि डाइजेशन हमारा सही होगा। तो इसमें जो क्वाथ बनाया गया है ना, ये इन चीज़ों को विचार करके 7 चीज़ें जो मिलाई गई हैं। मुलेठी, उसका भी मेन रोल है कंठ के लिए, प्रतिश्याय के लिए, श्वास के लिए। तो ये सभी चीज़ें रिस्पिरेटरी सिस्टम, डाइजेस्टिव सिस्टम को जब हम सही करेंगे तो हमारी बॉडी की इम्यूनिटी अच्छी होगी।
ਮੌਜੂਦਾ ਹਾਲਾਤਾਂ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰੀਏ ਤਾਂ ਇਨਸਾਨ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਨਾਲ ਜੂਝ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਨਸਾਨ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਪਾਉਣ ਲਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉਪਰਾਲੇ ਵੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਦੁੱਖਾਂ ਨੂੰ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਫੀ ਰਿਲੀਫ ਆਇਲ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਦੁਆਰਾ 125 ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਤੇ ਹੁਣ ਇੱਕ ਹੋਰ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁੱਖਾਂ ਤੋਂ ਨਿਜਾਤ ਦਿਵਾਉਣ ਲਈ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ, ਫੀ ਰਿਲੀਫ ਪਾਵਰ, ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਕਮਜ਼ੋਰੀਆਂ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਮਰਦਾਨਾ ਕਮਜ਼ੋਰੀ, ਅੰਤੜੀਆਂ ਦੀ ਸੋਜਿਸ਼, ਪਿਸ਼ਾਬ ਵਿੱਚ ਜਲਣ, ਦਿਲ ਦੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ, ਖੂਨ ਦੀ ਕਮੀ ਅਤੇ ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ ਤੇਜ਼ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਲੈਬੋਰਟਰੀਆਂ ਤੋਂ ਆਯੁਰਵੈਦਿਕ ਮਾਹਰਾਂ ਦੁਆਰਾ ਟੈਸਟ ਹੋ ਕੇ ਆਪ ਸਭ ਦੇ ਰੂਬਰੂ ਹੈ ਔਰ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਆਯੁਰਵੈਦਿਕ ਜੜੀਆਂ ਬੂਟੀਆਂ ਅਤੇ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਭਸਮ ਮਿਲਾ ਕੇ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਉਹ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਲਈ ਬੜਾ ਵਰਦਾਨ ਸਿੱਧ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜੋ ਨੌਜਵਾਨ ਮਰਦਾਨਾ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਨਾਲ ਜੂਝ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹ ਹੁਣ ਫੀ ਰਿਲੀਫ ਪਾਵਰ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੁਬਾਰਾ ਖੋਈ ਹੋਈ ਮਰਦਾਨਾ ਤਾਕਤ ਨੂੰ ਹਾਸਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਮੈਡੀਸਨ 100% ਆਯੁਰਵੈਦਿਕ ਹੈ, ਇਸ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਸਾਈਡ ਇਫੈਕਟ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਵਧੇਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ ਸੰਪਰਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ 94784 84087।